हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, Staff Selection Commission ने combined higher secondary ten plus two level examination यानी कि CHSL 2021 भर्ती के tier 1 एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है और इसके साथ ही CHSL 2021 के टियर 2 जो कि डिस्क्रिप्टिव पेपर है, इसमें अपीयर होने के लिए कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट भी कर दिया है। ये सारे इन्फॉर्मेशन SSC ने एक नोटिस जारी करके बताया है। इसके अलावा इस नोटिस में कैटेगरी वाइज कट ऑफ दिया हुआ है, आप अपना स्कोर कार्ड कब से कब तक देख सकते हो ये दिया हुआ है, कितने कैंडिडेट्स का कैंडिडेचर रद्द किया गया है ये दिया है, इसके साथ ही कितने कैंडिडेट्स को कैटेगरी वाइज टियर 2 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है इसे भी दिया है। तो अगर आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहे हमारे साथ। चलिए इस डिटेल नोटिस को देखते हैं। इस नोटिस में सबसे पहले लिखा है, Staff Selection Commission ने देश के विभिन्न केंद्रों में combined higher secondary ten plus two level examination 2021 भर्ती के tier 1 का एग्जाम 24 मई 2022 से 10 जून 2022 तक कंप्यूटर बेस्ड मोड में कंडक्ट करवाया था। इसके बाद इस नोटिस में लिखा है, tier 1 computer based exam को मल्टी शिफ्ट में कंडक्ट करवाया गया था, इसलिए कैंडिडेट के द्वारा स्कोर किए गए मार्क्स को नॉर्मलाइज किया गया है। कैंडिडेट्स के मार्क्स को कमीशन के द्वारा बताए गए फॉर्मूला के अनुसार नॉर्मलाइज किया गया है और कैंडिडेट्स को नेक्स्ट स्टेज के एग्जामिनेशन में यानी कि टियर 2 में क्वालिफाई करने के लिए इन्हीं नॉर्मलाइज किए गए मार्क्स का यूज किया गया है। इसके बाद इस नोटिस में category wise cut off marks दिया हुआ है और टियर 2 जो कि डिस्क्रिप्टिव पेपर है, इसमें कितने कैंडिडेट्स कैटेगरी वाइज शॉर्टलिस्ट किए गए हैं कि वे टियर 2 के लिए अपीयर हो पाएंगे ये भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो इस नोटिस के अनुसार अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 141 है और 7148 कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। एससी कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 113 है और 11677 एससी कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। एसटी कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 105 है और 5167 एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। ओबीसी कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 141 है और 12,967 ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 132 है और 9147 ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। ईएसएम कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 56 है और 5688 ईएसएम कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। ओएच कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 108 है और छह सौ उनसठ ओएच कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। एचएच कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 66 है और 638 एचएच कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। वीएच कैटेगरी का कट ऑफ मार्क्स लगभग 90 है और 660 वीएच कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। इसके साथ ही अदर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का कट ऑफ मार्क्स लगभग 57 है और 353 अदर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट्स टियर 2 में अपीयर होंगे। इस तरह से टोटल 54,104 कैंडिडेट्स को टियर 2 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है।
इसके बाद इस नोटिस में लिखा है कि पांच कैंडिडेट्स और दस रिकॉर्ड ऐसे मिले हैं जो इस एग्जाम में एक से अधिक बार अपीयर हुए हैं। ऐसे कैंडिडेट्स का कैंडिडेचर रद्द कर दिया गया है, क्योंकि इस भर्ती के नोटिफिकेशन में दिया हुआ था कि कोई भी कैंडिडेट्स अगर इस तरह का हरकत करता है तो उसका कैंडिडेचर रद्द कर दिया जाएगा। इसके साथ ही जिन कैंडिडेट्स का कैंडिडेचर रद्द किया गया है उसका रोल नंबर नीचे मेंशन किया हुआ है। इसके साथ ही कुछ और कैंडिडेट्स का कैंडिडेचर भी रद्द किया गया है, क्योंकि उन्होंने SSC के रूल्स को तोड़ा है और मेल प्रैक्टिस में शामिल होते हुए पाया गया है, यानी कि कदाचार करते हुए पकड़ाया गया है। तो जिन कैंडिडेट्स का कैंडिडेचर रद्द किया गया है उनका रोल नंबर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। आप भी अपने रोल नंबर को एक बार जरूर चेक कर लें, कहीं आपका भी रोल नंबर इसमें शामिल तो नहीं है। इसके बाद इस नोटिस में दिया हुआ है CHSL एग्जामिनेशन 2021 के डिस्क्रिप्टिव पेपर यानी टीयर टू का एग्जाम 18 सितंबर 2022 को शेड्यूल किया गया है, यानी CHSL 2021 के कैंडिडेट्स का टीयर टू का एग्जामिनेशन 18 सितंबर 2022 को होने वाला है। इसके साथ ही यह भी बताया गया है कि शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का एडमिशन सर्टिफिकेट SSC के रीजनल ऑफिसों के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। इसके बाद इस नोटिस में दिया है जितने भी रिप्रेजेंटेशन रिसीव हुए थे उसमें सावधानीपूर्वक विचार करके चेक करके टेंटेटिव आंसर की को मॉडिफाई किया गया है जहां मॉडिफाई करने का जरूरत था। इसके साथ ही कैंडिडेट्स का आंसर की 16 अगस्त 2022 से लेकर 15 सितंबर 2022 तक यानी कि पूरे एक महीने के लिए कमीशन के वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा। इसके बाद इस नोटिस में लिखा है क्वालिफाइड और नॉन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स का मार्क्स 11 अगस्त 2022 से 30 अगस्त 2022 तक कमीशन के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। कैंडिडेट्स अपना रजिस्टर लॉगिन आईडी और पासवर्ड का यूज करके अपने मार्क्स को चेक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इससे रिलेटेड आगे और भी जानकारी के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।